Hello students, this is the problem इससे हमारे को given है इस तरह का कुछ arrangement है यह string का top point इसको 2 meter per second से और इसको भी 2 meter per second से दोनों साइट से हम 2 meter per second से इसको खेंच रहे हैं हमारे को find out करना है कि यह block किस speed से उपर जा रहा होगा तो देखिए इस point को 2 meter per second से खेंचना मतलब यह point भी आपका 2 meter per second से उपर आ रहा होगा यह pulley है मान लिया इसका velocity है V इसका velocity V उपर की तरफ है तो यह pulley का velocity भी होगा उपर की तरफ V तो यह कोई pulley है pulley जिसकी velocity है उपर V इसके एक side का string का velocity है 2 और गर मुझे यह मिल जाए तो मैं भी निकाल सकता हूँ V होगा 2 प्लस इस string का velocity divide by 2 तो हम Vs निकाल लेते हैं इसको बोल दिया मैं Vs अगर Vs मिल जाएगा तो हमारे को velocity of load मिल जाएगा तो ध्यान से देखिए पहले हम इस string की बात करते हैं इस string की velocity आगे की तरफ है 2 और यह string यहां से जाकर इस point पर end हो जाती है यह string का यह वाला part क्या है? fix है means यह मूँ नहीं कर रहा है तो हम यह जो blue color से मैंने भी string highlight की है इस string को अगर ध्यान से देखें तो इस point की velocity आपर की तरफ 2 यह part fix है तो इसके लिए हम लिखेंगे 0 तो यह pulley का velocity कितना आजाएगा? यह आजाएगा 1 x side is 2, x side is 0, divide by 2 तो यह इस pulley का जो छोटा वाला pulley है इसका velocity कितना आजाएगा? यह आजाएगा 1 plus 0 by this means 1 आजाएगा यह हो जाएगा इस velocity of small pulley इस velocity of small pulley को मैंने भी यहां पर क्या लिखा है? velocity of string तो यह 1 क्या हो गया हमारा velocity of string जिस speed से यह छोटा वाला pulley उपर जा रहा होगा उसी speed से string उपर जा रहा होगा तो यह कितना आएगा हमने calculate किया? 1 तो यह हो गया? 1 इसका हम solve कर लेते हैं 2 plus 1 by 2 यह हो जाएगा 3 by 2 means 1.5 meter per second it is our answer